बिसमिलाहिरहमानीरहीम, असलाम लेकूम, वेलकम टुमाई चैनल, कैसे हैं आप सावाई होब आप सब ठीक होंगे आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार घुड़ वाले चावल की रेसिपी बहुत ही असान और सिंपल रेसिपी है और जटपट बनने वाली ये रेसिपी है तकरीबन 15-20 मिंट में ये चावल बनके तयार हो जाएंगे तो सब जब पहले हम एक किलो चावल को बॉयल करेंगे एक चमश नमक डालके हमने इसको 90% तक गला लेना है और फिर इसको स्ट्रेनर की मदद से पानी इसका स्ट्रेन कर देंगे और फिर तीन पाव लेंगे गुड़ चाशनी बनाने के लिए और ये कुछ ट्राइफ रूट्स लेंगे गरी और किश्मिश, बादाम, काजू और पिस्ता ये सारी चीज़ें चाहिए हमें गुड़ वाले चावल बनाने के लिए तो सबसे पहले हम चाशनी त्यार करेंगे नहीं में एक लास पानी आड़ करेंगे और इसमें तीन पाव गुड़ आड़ कर देंगे और इसको अची तरह से मेल्ट करेंगे जब ये गूड़ अची तरह से मैल्ट हो जाए तो इसको स्ट्रेनर की मदद से एक दफ़ा स्ट्रेन कर लेंगे ताकि कच्ट्रा और रेट निकल जाए फिर इसमें हम दूद एड़ करेंगे दूद एड़ करके इसको थोड़ा सा पकाएंगे और जैसे हम इसे पकाएंगे तो ये मैल बगएरा इसकी अलग हो जाएगी फिर कडाही में हम अधा कप गी लेंगे और तकरीबन 3-4 अदद इसमें हरी लाइची एड़ करेंगे और दुबारा से फिर हम चाशनी को स्ट्रेन करके ही इसमें एड़ करेंगे ताकि जो दूर डालने से मैल बगएरा अलग हो गई थी वो भी अच्छे से स्ट्रेन हो जाए और इसको स्ट्रेन करने के बाद फिर हम इसे पकाएंगे तकरीबन 10 मिन तक जब एक तार में ये आ जाए तो समझे कि हमारी चाशनी तयार है फिर इसमें हम बॉयल किये हुए चावल एड़ करेंगे चावल को हमने 90% तक गलाया था इसलिए अब हम चाशनी को ज्यादा मजीद इसलिए नहीं पकाएंगे क्योंके चावल थोड़े इसमें मजीद गलेंगे अब हम इसको कनवर्ट करेंगे इस चाशनी में चावल को और अच्छी तरह से सारे चावल को चाशनी में मिक्स कर लेंगे तो चमस लाते हुए सारे चावल को अच्छी तरह से चाशनी में मिक्स करना है फिर हमने इसमें ड्राइफ्रूट्स एड़ करने हैं ड्राइफ्रूट्स एड़ करके फिर हम इसे दम पे लगा देंगे सिंपल बहुत ही सिंपल मज़ेदार और असान रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार और डिलिशियस चावल बने हैं देसी खानों का तो अपना ही मज़ा है और गुड़ वाले जावल तो कमाल लगते हैं अब मैं इस पर थोड़ा से ड्राइफ रूट्स भी आड़ कर रही हूँ अपनी पसंद से आप भी ये रेसिपी ट्राइ करें और मेरे चैनल मरियम ओफिशल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले थाइंक यू